वेलकम फ्रेंड्स टू विटोर्ग क्लासेश हम आज ग्रूप डी के लिए आपको एक और कोशिन समझाएंगे कैसे इस कोशिन को बना सकते हैं यह कोशिन है चिगनमट्रे का दोस्तों यह कोशिन आपका बहुत जादा डिफिकल्ट नहीं है असाही कोशिन है पर इसे बहुत सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि साइन एक्स और के वराबर क्या होता है तो हम जानते क्या है कि कि साइन एक्स बराबर होता है ठीक है मैं कॉश ईख बराबर होता है बैबाई एस सबका मतलब क्या होगा मैं को बताऊंगा और आक्स बराबर क्या होता है पी बाई बी और पी वी एच पाइथा गॉरस थीरम से रिलेटेड होते हैं पी स्क्वाइल प्लस बी स्क्वाइल इस इकोल टू एच स्क्वाइल ठीक है अब पी जो होता है इसे हम लोग कहते हैं परपेंडेकुलर या लाम कहले जो कुछ भी हाइप्रोटनियूज हो गया यह हो जब आपको ये दिया रहे है इसका मतलब हमी क्या दिया हुआ है 8 10 x साथ गुना में तो यहां से हम निकल सकते हैं पर बराबर कितना हो गया पंदरा और बराबर कितना हो गया आठ कि अब हमें निकालना क्या है इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि एच के ठीक है तो यह कितना हो जाएगा हमारा दो सो पच्चिस और यह होगे हमारा चौसर जोड़ेंगे तो कितना आएगा नो आठ दो एच बराबर कि हो गया है एच हम निकालेंगे सब्सक्राइब में रूट और 219 किसका रूट है 17 का 2749 होता है तो ओनीस यह थीक है है तो एच निकल गी हमारा पी पता है वी-ता था सटनी एक का वैली जोड़ेंगे यह हम उनके जानते ही पी बाई है तो पी हमारा कितना है 15 और एच कितना है 17 कौसरत बीवार होगा आठ ब बैसा निकाली तो कितना ऐगा सतरह यह आ जाएगा पर पंदरा यह आजाएगा आठ यह हो जाएगा आपका साथ बटा शतरह इस तरीका से भी कोशिण को सॉल्व करीगा तो बहुत आसान लगेगा अगर आप कोशिश करिएगा कि हम फॉर्मुला में बिठा है साइनिक को करें हमारे चैनल के अगर आप गूप दी का तयारी कर रहे हैं तो जरूर जरूर शेयर करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें और अच्छे से पढ़ें ताकि आपको गूप दी का परिचा निकल जाए थैंक्यो वाचिंग प्रेंट्स